तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने Samsung Galaxy में स्प्लिट व्यू में ओपन कर पाएंगे अपनी कोई सी भी ऐप को, वो भी एक सिंगल टैप में। आपको स्प्लिट दोस्तों व्यू क्या होगा ये आपको पता होगा, अगर आपको नहीं पता तो उसके लिए मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप देख सकते हैं। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप सिंगल टैप से स्प्लिट व्यू में ओपन कर पाएंगे अपनी कोई सी भी ऐप को। मतलब कि अगर आप कोई दूसरा ऐप को खोल के कोई काम कर रहे हैं, लाइक व्हाट्सअप या गैलरी, अगर आप खोल के कुछ काम कर रहे हैं और आपको कोई दूसरी ऐप खोलना है तो बट होता क्या है, तो आप दूसरी ऐप खोलते हो ऑटोमेटिक काय में खुल जाती है, वो पॉपअप मतलब फ्रंट में आ जाती है और आपकी जो ऑलरेडी ऐप खुली हुई है वो पीछे चली जाती है। बट अब आप आपको एक सिंगल टैप करना होगा, उसके बाद जो आपकी करंट ऐप है वो ऊपर या नीचे हो जाएगी और जो अब आप नई ऐप खोलोगे वो भी उसके बीच में आ जाएगी, मतलब स्प्लिट व्यू में आ जाएगी। जैसा कि मैं आपने देखा होगा, मैंने थंबनेल पे लगाया है दोस्तों, ये कैसे यूज़ करेंगे, कहाँ ये फीचर मिलने वाला है और एक्चुअल में क्या वर्क करेगा दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, सब आपको ये बताने वाला हूँ कैसे आप अपने मोबाइल को स्प्लिट व्यू में या बोल सकते हैं Split Screen View में ओपन कर पाएंगे, वो भी वन टैप से कोई सी भी ऐप को। लाइक दोस्तों मैं सबसे पहले आपको देख लेता हूँ, ये मैंने गैलरी को ओपन करके रखा है, तो आप देखेंगे यहाँ पर गैलरी ओपन है। अब यहाँ पर मुझे कोई दूसरी ऐप को ओपन करना है स्प्लिट व्यू में, तो आपने देखा होगा samsung में वन you I three point में आपको यहाँ पर ये मिल चुका है, जो कि edge panel. अगर आप यहाँ पर कोई मैसेज को ओपन करेंगे तो आप देखेंगे ये नॉर्मल से बैकग्राउंड में नहीं, फ्रंट में ही ओपन हो गया है। और अगर आप उसको प्रेस करके भी रखेंगे तो आपको यहाँ पर दो तीन बार टैप करना होगा। अगर आप यहाँ पर नीचे करेंगे तो स्प्लिट व्यू में आ जाएगा, ऊपर जाएंगे तो स्प्लिट व्यू में आ जाएगा। अगर आप बीच में यहाँ पर ड्रैग करेंगे तो ये पॉपअप व्यू में ओपन हो जाएगा। तो ये तो हो गया बहुत सारे प्रोसेस का। अब आपको मैं बताने वाला हूँ सिंगल प्रोसेस में आप उसको कैसे यूज़ कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ से इसको प्रेस करना है, सॉरी आपको ऊपर से edge panel को ओपन करना है। तो edge panel को ओपन करने के लिए आपको ऊपर से यहाँ से इसको ओपन कर लेना होगा। आपको पता होगा दोस्तों, अगर आपको edge panel नहीं पता कैसे ऑन करते हैं, तो edge panel को ऑन करने के लिए आपको जाना होगा पहले सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ आएंगे डिस्प्ले पे। डिस्प्ले पे आने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ आना होगा और आपको आपको एक ऑप्शन मिलेगा edge panel. आपको edge panel को उसको इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना क्या है, इसको इनेबल कर लेना है। इनेबल करने का चाहे तो आप यहाँ से इसका कलर वलर एडजस्ट करना हो तो कर लीजिए, अगर नहीं करना हो तो मत करिएगा। इनेबल करने के बाद अब मैंने यहाँ पर कोई सी भी गैलरी को ओपन या कोई सी भी ऐप को ओपन कर लिया है। अब मैंने यहाँ से edge panel को ओपन करा। edge panel को ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ जाना है एडिट वाले ऑप्शन पे। एडिट पे जाएंगे तो आप यहाँ देखेंगे यहाँ पर ऊपर की तरफ जो ऊपर आता है ये रिसेंट विंडो ऐप्स आती हैं, मतलब जो भी रिसेंट की ऐप्स हैं वो आती हैं। अगर आपको यहाँ कोई दूसरी ऐप को ऐड करना हो, लाइक कैलकुलेटर को ऐड करना है, तो आपको यहाँ उठा के उसको ड्रैग कर दीजिएगा। और कोई दूसरी ऐप को ऐड करना हो तो आप यहाँ से उसको ऐसे उठा के ऐड कर सकते हैं।
ये तो हो गया नॉर्मल जी सेटिंग। अगर आप, आप अब आपको जो मेन सेटिंग है, बोल सकते हैं मेन हिडन सेटिंग के लिए आपको जाना होगा यहाँ थ्री डॉट पे। थ्री डॉट पे जाने के बाद बाय डिफॉल्ट ये रहता है टच एंड होल्ड पे, आपको करना है इसको टैप पे। जैसे ही आपको टैप पे करेंगे आपको कर देना है बैक। अब बैक आएंगे, अब यहाँ जैसे गैलरी खुली है, अब आप मुझे कैलकुलेटर खोलना है तो आप कैलकुलेटर पे आ जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर दोनों चीज़ें खुल गई हैं। अगर आपको इसको आप ऊपर नीचे करना है तो आपको पता होगा यहाँ से इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं ईजीली। तो ये तो हो गया वन टैप। अगर आपको कोई सी भी ऐप को खोलना हो तो अब आपको ईजीली वहाँ पर खोल सकते हैं। लाइक ये एक हो गई, अब मुझे कोई दूसरी ऐप खोलना है इसी पे, तो मैं यहाँ से करता हूँ इसको ऑन edge panel को। edge panel को ऑन करने के बाद आपको लाइक यहाँ पर सेटिंग को खोलना है तो यहाँ सेटिंग पे क्लिक कर दीजिए। सेटिंग और यूट्यूब ये मैंने सेट करके रखा था तो ये यहाँ पर आ गया है। इसको सेट करने के लिए लाइक कैसे होता है, तो अब मान लीजिए आपने एक में गैलरी को ओपन करा है और एक में आपको मैसेज को ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा प्लस करने का, आपको दिख रहा होगा, आपको प्लस कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो अब ये आपका यहाँ पर ऐड हो गया। अगर अब आप edge panel खोलेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा जो आपने अभी ऐड करा है गैलरी एसएमएस का, मतलब आप कहीं भी हो गए आप इस पर क्लिक कर दोगे तो गैलरी एसएमएस ऑटोमेटिक आपके स्प्लिट व्यू में खुल जाएगा। और नॉर्मली मेन चीज़ अब आपको ये है कि अगर आपको एक ऐप को वन टैप पे स्प्लिट व्यू पे खोलना है, सिंपली आपको बस कोई सी भी ऐप को खोल लेना है। उसके बाद सिंपली आप उस पर क्लिक कर देंगे, लाइक एक, एक ऐप खोली, आपको कोई दूसरी ऐप खोलना है, इस पर जाना है और यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो ये ऑटोमेटिक स्प्लिट व्यू में आपकी खुल जाएगी। तो ये बहुत ही अच्छी स्टेप है, सो सिंपल सी प्रोसेस है, बहुत काम की है। अगर आप कोई दो काम करना चाहते हैं इकट्ठे तो आप इस फीचर का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा दोस्तों। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। और आपको यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम का मैं स्क्रीनशॉट लगा के दिखा रहा हूँ, तो आप प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी ना भूलें। तो thank you दोस्तों।